पुठान कोट के डाख खाना चौंक में आए दिन जाम की स्थिती बनी रहती है क्योंकि इस मार्ट पर गलत दिशा से आने वली गाड़िया इस जाम का कारण बनती है आज भी कुछ ऐसा ही हुआ जब एक गलत दिशा से आने वली गाड़ी की वज़े से लंबा जाम लग गया और आने जाने वले लोग परिशान होते नजर आए जब इस संबंदी राहगिरों से बात की गई तो उन्होंने कहा कि ट्राफिक पुलिस की और से यहां पर किसी भी मुलाजम की तनाती नहीं की गई और गलत दिशा से आने वाले वाहनों की वज़े से जाम यहां लगता है और दुकानों के बाहर खड़ी होने वाली गाड़ियां भी जाम का कारण बन रही है लोगों ने कहा कि इस मार्क पर सिवल अस्पताल भी पड़ता है और अगर जाम की स्थीति में कोई हाथसा हो तो अंबुलन्स पस चाती है तो मुसीबत बन सकते हैं लोगों ने इस समस्या का समधान करने की मांग की है इस संबंध ट्राफिक इंचार्ज रख्तार सिंग से बात की गई तो उन्होंने कहा कि इन दिनों विवाज शाजियों का सीजन चल रहा है जिसके लिए आने राज्यों से लोगों को पठान कोट में शॉपिंग करने आते हैं जिनको ये जानकरी नहीं होती ये रास्ता एक तरफा है इसलिए जामदी स्थिती बन जाती है और जल्दी समस्या का समधान कर दिया जाएगा प्राफिक जामदा सब तो बढ़ाए कारण है जिता है रोंगसाड गडियां लगियां भी आने आ रोंगसाड गडियां आ रही हैं कोई मलाजम तनाद नहीं है इसे मोके दे देखो बिना मदब तो गड़ियां रोड़ते लगियां ने लोकाण बहुत प्रशाणि हो रही है जिनने भी आन्चाना ले लोगियां परसाशन नहीं मांग करना चाने है भी इत्य पकैदर मलाजम लाजम लाए जान जिदा मचल नमबर घड़ी है कोई जेके नमबर घड़ी है कोई पुछन आणा नहीं कोई कोशची नहीं है तो इस क सब्सक्राइब काफी लंबे समय तो जड़ी या पार्किंग दी समस्या लोग की जड़े इद्रों जे अंड के हमाचल तो लोग जड़े काफी अब देने जेना लोग जड़े अन्हें पता नियुंदा भी यार मैं किद्र नूबढ़ना है उन्हानो भर जड़ों आहीं एक दो बरी या नू समझा हुन्हे है बार-बारह समझा हुन्ते जे और नहीं दो नहीं दो नहीं चलाल कटनें और आज काल काफी भ्यावाधा जड़ा बड़ा जो रहा लोग जड़े बजार देवेच समान क्रीदे नमदेने उदे नाला जिकाल लोकानो काफी जड़ी या ओ पैदल तरना पेंदा उदरो तो पता भी बारी या जो काल बार्ष ने बड़ी मारा जलो बड़ी किरपा ओई या काल बार्ष खई या उदना मुसम जड़ा ठंड़ा ओया लोकानो काफी जड़ी गर्मी तो रात मे लिया इसे तरह होडी होडी जड़ी ये ट्रफ मस्या जड़ी या ओ नौनौल खत्म दी जाएगी